मेरा नाम पिर्थवीनाथ सहानी है और मेरा नाव बेशाय है नाव के जरीये हम लोग जीते खाते चले आ रहे हैं ये तो हमारे पिता जी ने देखा कि विद्धवान थे उन्होंने सोचा कि मेरा तो इस देश में नोकर ही रहना है और कभी भी सरकार हमारे घाटों को ले लेग तुम्हारा यहां पर है क्या है तुम्हों तो पक्तान ही घालकर अपना ल хотwe तो हमारे पिता जी देखे कि हमारे पानी में ते हमारे आने वाले समय में तो सरकार इसको अतिगरहन कर लेगी कब्जा कर लेगी हमको भगा देगी तो मेरी क्या रह जाएगी तो उन्होंने कहा कि एक घाट ही क्योंने खरीद ले जिससे कि हमारा ते कम सकम यह रहे कि हम कह सकते कि मेरा इक खड़ता हुआ गाट है क cabin मारे कोई कागच आप नहीं देंगे वाई लिखा पड़ी नहीं रहेगा कोई प्हांट नहीं है पाणी म्याद नहीं हाटा देंगे तो करा से गाटका तो लिखा पड़ी है कागच है , पर सी यिलि जैसे की कीचण में कमर खिल जाता है आजमी जहलते हम लोग इतना ज्यादा पानी तुफान आनी लोगों का टार्चर आए दिन घाटों में सोसर्ड पुलिस का सोसर्ड अधिकारियों का सोसर्ड हम तो देखते डियां में सस्पी आते हैं तो नाव लेते हैं जो की अर्वो पत तो नहीं था उसके में खाशियत था कताता मर जायंगे जेल चल जायंगे किसी से डरेंगे नहीं और उससी का नतीजा है कि आजू जेल में कहा जाता है कि जब एक नेता पैदा होता है तो उसके पीछे लोग फोदने वाले बनाना चालू कर देते हैं क्योंकि गरीब परिवार में ही जब एक अच्छा आद्मी होता है तो उसके दूस्मन बनाये जाते हैं अभे वो कैसे था रहा है अभी वो कितना नेता हो गया कितना आगे हो गया तुम क्यों नहीं तुम्हारे उपर हांत रख रहे हैं तुम जड़ा चलाओ ये करो वो करो तो उसके उपर जब भी कोई कांड होता था उसने पुलिस को हमेशा अपलीकेशन देता था जित दिन हत्या हुई उसके एक दिन पहले तो दो दिन पहले उसने पहले अपलीकेशन दिया था उसके अपली इस्पेक्टर चौकी इंचार दरसासमेत का जाके रात के हुआ उनसे ब तो आप कहेंगे कि नेता हो गें तुम लड़ रहा है। पुलिस उनका साथ ने देता था। उसका कारण था कि पुरे बनार्स का जो असी से राजघार तक पुलिस जो जह जल पुलिस धन उगाई करती थी वो पूरे तरह हो रोक लगाती जाती थी नहीं तो उनके भाय के साथ क्यों देती है कारण यह यह नहीं कि असी से राजगाड तक जितने पूरे मल्ला समाज से जल पुलीस जो पैसा लेती थी समाजी से रंगदारी टक तेंग नाव लियाओ जो क्या है तुम्मारे बंस बना एक की नहीं है तुमारे पर जादा सावार मंदिर का किसी एक कम्पणी कर जब उसकी पुरी कमाई एक एरिया में नेता पैदा हो गया जो्तेगेत्म नें में गरी समाज में वार तुर्स उसका पुरा खतम हो जाएगा तो कभी नहीं चाहिए कि ये नेता रहे तो नेता को अब की सतर्प लपटना है पुलिस ने उसके भाई के ऊपर हांतके कंदे पर हात रःत दिया करे यार नेतवा शली खतर हो जाएगा तो हो हमारों का फिर से कमाई जारी हो जाएगा आज नेता चला गया फिर पुलिस वाले कातन के पूरे बनारस में चालू हो गया अब कोई भी कहीं भी पुलिस पकड़ता है इसके नाम पर धनुगाई करता है अगो रहा है तुरु भाग गया है यहां पर सबसे अच्छे काम करने वाले को सबसे कम पैसा दिया जाता है जो आपका घर का पोच्छा लगाएगा आप उसको हे दिश्टी से दिखते हैं जो आपके घर में नाला साब करेगा उसको आप हे दिश्टी से देखते हूं दुनिया का सबसे कटीन और सबसे स्रम का काम होता है उसको सम्मानी देश मे नहीं दिया जाता है जो घर बनाता उसको सबसे अपमान के दिष्टी से देखा जाता है जो नाओ का स्रम करता उसको सब को अपमान के दिष्टी से देखा जाता है जो रिष्का चलाता उसको सबसे ज्यादा अपमान के दिष्टी से नहीं होता है और आज के जुग में हमारे इंदिया में जीना है तो आप महनत करते हो तो सबसे बक्चोद सबसे चूती आदमी ओ तो जैसे नाविक लोग और उसको आज उसको हे दिष्ठी से देखा जाता है उसको कोई इजत नहीं देखते हैं कि यह स्टान को चूते नहीं है गाठ पुत्ते हैं कि तने बूर्दे फज जाते हैं बहते हुए आते हैं जब मुड़ा धकेल देते हैं जा मुटा थकेल नहीं करते कि दूर दूर अरे हम ने तो पूरे घार की गंधवकी को शुद्ध कर दिया यह अगर मुड़ा लगा रहता पूरे घाट के नाकों में बदबूत आता सारे लोग रोगी हो रहा है मैं ते डाक्टर का काम किया मुझे उपाधी मिलना चाहिए और श्रम वाले को सम्मान सबसे ज़्यादा दे आत देश में देश की विकास होगी आत देश की दुर्भाग है कि खाली सिच्छा पे सिच्छ कि अपनी बलीदान हर चीज में लगाए हुए है जैसे के कोई भी समस्या पड़ती है कोई भारी बौड अगर कोई फोटटल वाला चलाने लगता है लस लेकर उतर जाता है उसके दिन्ट इरोध करके उसको हटाया जाता है इसको निरस्त कराते है bagus अजी बंदूग ले बहुत कुछ किये हैं, वो सभी समाज के लिए किये हैं, कुछ होटल वोले रहते हैं कि अपने पी अपना बोर्ड बना लेते हैं, तो गंगा में अधार तो सिर्फ मला लोंका है, जो गंगा पूत्रकल आते हैं, तो बाहरी लोग आगे सोते बिजनेस इस करें, तो जब बाहरी करने लेंगे, तो यहां के लोग क्या करेंगे? तो थे तो बीरोद किये थे, जब वो अंदर चले गए, तभी कुरूज बोड आया, उसके पहले तो नहीं आया था, वही तो हम लोग सुरू से देख रहे हैं, उनी को देख रहे हैं, कोई भी मैटर बसे, पानी बढ़े, तो नाव नहीं चालू करना था, धन्ना परतन वो क करते थे, वो और प्रमोद माजी मिलकर दोनों लोग करते थे, बीनोद निसाद और प्रमोद माजी, सरियंद के तहट इंको फसाया जाया है, उस यहां के दमंग लोग हैं, जो इन दों से चिड़ते थे, उसी कार्णा जी लोग फज़ा हुआ है, जब विनोद माजी की बात है, विनोद माजी, तो मैं तो बच्पन से ही जानता हूँ, और पूरे बनारत के लोग अगर उसको जानते हैं, तो हमारे समाजी कनेता के रूपे जानते हैं, क्योंकि वो बड़ा ही जुजारूर टाइप का लड़का था, और समाज के लिए मर मि पतना इतना दूर तक उसकी सोचती, जिसके वज़े से सारे लोग विनोद माजी को एक विनोद मेता के रूप में जानते हैं, और जहां तक मेरी बात है, मेरा तो एक बच्चा जैसा ही था, मेरा वो बाज़ा था, मेरा तो उसका गरेनों सब्सा लेकिन बनारत के लिए वो समाजी कनेता था, दिनोद मिसाज के अगर आप बात करने तो उसने तो इतनी बड़ी मुद्धों पर बात रुखाई थी, जो कि माली ये पचास साल साल से जो चला रहा था, हम लोग के उपर एक दरा का जबरन टैक्स वसुली करना, उसने अपने बल पर हमारे समाज को साथ देके जो लड़ाई लड़के यहां से बुंडा गर्दी का जो ठेका था, उसको खतम करवाया, इस पार से उस पार जाना और दूसरे को पैसा हम लोग को देना परता था, जो कम से कर साथ साल से चला रहा था, वो एक तरह से हमारे यहां से नगर निकम के लोगों का वो इस तेके में इस पार से उसपार अगर हम अभनी लग के जाते हैं तो ठेकेदार को पैसा देना परता था, सुरू में तो दस-पांच पैसा लगता था तो अभी रोध नहीं कि लिकिन हो रुपया-दो रुपया से आप उपह की मांग करने लगेते तो लगा कि कुछ गलत हो रह अब लड़के ठेकेदारों को इद्दम यहां से खतम करने के बाद उसकी एक पहचान बन गई थी कि अब हमारे समाज में एक लड़का नेता बन जाएगा तो तो सासन और पणदासन के लोगों के नजर बनारश में भुई मल्ला का नेता बन जाएगा तो उसके खिलाब लोगों ने सढेंद्र रच्ना सुरू पर दिया और आज अगर देखा जाए तो उसी सड़यंद्र का देन है कि ना सिर्फ बिनोज बलकि अपने दो भाईयों और अपने एक सवयोगी के साथ चार लोग आप समझेजे लगभग 18 महीना होने को आया जेल के अंदर बंद है न तो उसको सजा ही मुकरर कराई जा रहा है न ही उसका बेल हो रहा है है सरकारी लोग और गैर सरकारी लोग दोनों थे यहां के माफिया लोग पंड़ा लोग ते जो हम लोगों से दोहन करते थे और इसके आते ही ये सारा जोन दीरे-दीरे हम लोग से बंद होने लगा था, हम लोगों ने देना बंद कर दिया था, क्योंकि विनोर हमको के साथ था, ख़वाई करता था, और ज़रूरत पढ़ने पर लड़ने, मरने और मारने की भी वो अपने अपने छंता रखता था, तो स सारे लोग उसको एक दम अपना नेता मानने लगें, फसाने का तो ये सड़ेंत्र है, एक भाई को दूसरे भाई को मानने की केस में फसाया गया, तब तक तो उस भाई को बरगला खुंसला के, उसके सामने ख़़ा कर दिया गया, लेकिन अब समस्या ये आगए, एक उस सारे अंत्र है, क्योंकि उन लोगों को लगने लगाता है कि अगर दफासमेदगार से विनोच, निसाद और प्रभू जिसका हस्तिया हो गया, उसको अगर यहां से हटा दे तो यहां पर अराब से बलाओं पर काबू पाया जा सकता है, उसी साजिस के पर लोगों ने प्रभ यहीं की बात है क्रूस को उनको लाना था, क्रूस लाने के लिए विनोच एक बहुत बढ़ा अर्चन था लोगों । लगों को लग रहा था कि अगर विनोच रहेगा तो फूस नहीं आपायेका, इसलिए पहले विनोच को हटाया गया, प्रभू निसाद को लगता था कि अगर यह दोनों नहीं है तो अब क्रूस को बड़े असानी से चलाया जा सकता है। लेकिन जाते जाते भी विनोद में लोगों को सीख दे दिया था कि लड़ाई कैसे लड़ी जाती है। उसी का देन था कि विनोद के ना रहने के बावजूद भी हमारे समाजीक लोगों ने लड़ाई लड़ी और उनके जिस जगह से वो चला रहते उनको उठा के अपने चेत्र से बाहर उखार फेड़े का भी काम किया। तो यह सारा दिनोत का ही देने कि लोगों के मन में एक जजबा उसमें प्याया कर दिया था कि ना भी कैसे लेका। मालूम कैसे हो पता तराहे तवीलेका मालूम कैसे हो पता तराहे तवीलेका मैं पपो माझी मैं एक नाविक हूं कि आरगाट पर आता हूं मैं मांगंगा निशाद सेवा समीती का एक कारकर्टा था जिसका अध्यज विनोद निशाद थे विनोद जी भाई हमारे समाज के आदमी थे और समाज पर किसी तरीके का उत्पिलन होता था जैसे वो नाव का समस्या हो या जल पुलीस का समस्या हो या तो कोई शासन द्वारा उत्पिलन होता था तो आगे खड़ा होते थे उनको जो है कि अनभव था राजनित के बारे में वो अपने समाज को माने एक तरहते एक जूट का दे रहे थे मार्क दे रहे थे लेकिन कुछ दिनों तक भाई किये फिर उनके साथ जो हास्सा हुआ अभी तो फिलालो अंदर हैं जेल में हैं काम करते थे यही कि माने समाज के उपर किसी तरीके का जो इसे की उत्पिलन होता था चायो जल पुलीस का हो कभी ओबर लोड देखाखे चलान कर दे दे थे ओबर लोड देख ओबर लोड में दिखाते थे कभी छोटी नाओ दिखाते थे कभी जैसे कि पानी बड़ा हुआ है नाओ बंद है ऐसे करके कि तुन लोग कैसे चला रहे हो इसी तरीके सो लोग धनुगाई के काम करते थे और उनको उनको यह सब काम मनें जब समाज के साथ जो जूले अपना नाविकों के खिलाफ ही रहा है देखिए सर ऐसा की जल पुलीस जो है जब से घाट में आई गंगाजी के किनारे तो परसासन के अधिकारी अक्सर बदलते रहते हैं चाहिए वो SSP या DM जो भी हैं उनको कुछ जनकारी नहीं होता है गंगाजी के बारे में और नाविकों के बारे में जनकारी नहीं हो लेकिन जल पुलीस जो है बराबर रहती है घाट की नारे ओ जनकारी उनको देती है जैसा उनको जनकारी देते हैं वैसा उन लोगों को मालूम होता है जैसा कि उन्होंने धन उगाई उनका बन कर दिया तो इस तरीके से उन लोग भी माने थोड़ रख़ेगा तो नाव हम लोग बँकर दिया जाता है इसके इसके उपर जो इसके उपर जब जादा पानी हो जाता है तो वह परसासनिके अदिकारी कोते हैं अपनी नाव लेकर चलो बचाओ कि उनको वही समझ में आता है अधिकारी यह तो आदमी पहले से जाके मिलके बता है इसे समझ्या साहरा है क्योंकि हर साल हम लोगों का जैसे सामन जिस दिन भील भाड़ होता है उस दिन केवल नाव बन कर दो उन्होंने एक सई रास्ता चुना कि जिस दिन भील भाड़ होता है नहाने का दिन उस दिन नाव बन करो उनका भी रोजी रोटी है तुम क्यों बन कर दो के एक महिना उनका कमाने का समय है तो जब अधिकारी के पा जो एक क्रूज चला इनको इतना अनभो था कि कैसे क्या काम होना है तो क्रूज के उपर अलंगा लगा देते हैं एक क्रूज हमारे हिसाब से नहीं चल पाता अभी जैसे कि इनका सासन का या सरकार का कोई योजना गंगाजी में आता था जैसे हम लोगों को छोटी छोटी बोट देते थे कि स्टीमर बनवागे बोट देंगे और उनके हिसाब से उनको हम लोग रोज पैसा देंगे जब हम लोग अपने नाओं का खुद मालिक है, हम लोगों के पास खुद बोट है, हम लोगों के ऐसी जरूरत नहीं है, तो आप क्यों देंगे बोट हम लोगों को, हम लोग अपना खुद मालिक है, खुद चला रहे हैं, हम लोगों जरूरत नहीं है, आप क्यों योगदान, दुनिया में और गरीब लोग भी हैं, उनको मदद करिए, हम लोग तो आप से बोलने नहीं कि हम लोग क्यों मदद करना चाहते हैं, किस तरीके का मदद करना चाहते हैं, अगर मदद करना है हम लोगों को लोन दिला दीजिए, अच्छा से अच्छा बोट बनवा कर डाल यह तो नहीं कर पा रहे हैं आप अपना योगदान बने की बड़े उद्धुपतियों को लाके तुमको बोट मिल जाएगा तो यह मिल जाएगा ऐसे से करके गुम्राह करते हैं और हमारे जो समाज के एक्ता बनने को करीब आता है उसको तोड़ने का काम करते हैं दूसरे समाज के परती लेके जागुर्ता करने की इच्छा थी कोई भी समाज पर जैसे कुरूज हुआ या जेटी वाला मामला हुआ हर मामले में टांग बढ़ाते थे अपना खड़े हो जाते थे किसी तरीके का गंगा जी में उपर के लोगों को आने ना आने देने के कारण उनके लोग जो है कि सासन के लोग या परसासन के लोग उनको बुरा मानते थे कि एक समाज का निता बन रहा है नया नया वहड़ रहा है समाज को लेके चल आए किसी दिन घातक करेगा यह नहीं रहेगा तो कोई कोई चीज भी हम लोग ला देंगे जुन्दाजी में तो इस तरीक में आपस में गाली गलोज छोटी मूटी लडाईयां होती रहती थी लेकिन ऐसा नहीं लगता कि जिसका रोजी रोटी घाट की नारे से है सब परिवार उसी से चल रहा है कोई ऐसा कदम कर देगी पूरा परिवार यह उनका जिल में चला जागा लेकिन भाई अगर कोई गल लेकिन कानून का सब्कूर हम लोगों कमी नहीं मिला है यह तरीके से समझ लिए कि जब उनको जरूरत होता है तो हम लोगों को इस्तिमाल कर लेते हैं लेकिन कानून का सहयोग हम लोगों को जितना मिलना चाहिए कुछ नहीं मिलता है अप राधियों के होसले हैं द्रोणाचर से कानून इनके सामने लड़का है भीलेका मालूम कैसे हो पता राहे तवीलेका लोगों ने तोड़ डाला है पत्थरी मिलेका लोगों ने तोड़ डाला है पत्थरी मिलेका